सब्सक्राइब कीजी रखतिन चक्रवृती चैनल को और बेल आइकन को दबाईए मेरे चैनल के लेटिस्ट अपडेट्स सबसे पहले पाने के लिए का लास्ट वीडियो मेरे चैनल में और टॉक्स टोटली एंट में आ चुका यह काफी रिमार्केबल रहा है फोन की टेकनोलीजी में में काफी घंडार तकर दिया और एक रिएल्म ने काफी ज्यादा डेवलब किया अपने कंपश्क्राइब और आइफोन की भी बात कर लें तो काफी जादा इनौवेटी फोन सभी ने काफी महनत से निकाला आइज यह जो 2019 यह एकदम से इनौवेटीव यह आप कह सकते हो यह इस साल गाइज फोन्स का जो प्राइस बिल्कुल से कम हो चुका है और बिल्कुल से जो प्रोसेसर से इसमे इस पांसब्स वीजिस ऐसनीजी कगोरिव जस जिस ट्रॉम वीजिस ट्रशच कंद्स निकालने में भी बहुत जादा महनत करो मांने मुझा किया तक एफ wspmesh ौन निकालने में तुक्सyन चेज़ुंस तौइस एस लिए बात कर ने आइख़त जाए में डैने मलाना आप दक तो किस्ट पहला भाई सबसे बेश्ट फ्लेक्सि फोन है वो है आइफोन 11 प्रो वैंपोन 11 Max प्रों निकाला तो इसका भी बता दे रहा हूं यहां पर आइफोन 11 प्रो में आपका वो जो फोन बिल्कुल यार भड़ा है यानि बहुत बड़ा है और अगर आपका गाइस हाथ में वह हैंडी होता है तो आपके लिए सही है लेकिन आइफोन 11 प्रो जो है वाइस हर एक दान के हाथ में काफी हद यानि फिट और सुटेबल है और जो फोन है उसको आपको पकड़ने के लिए यार एकदम से स्ट्रेच नहीं करना पड़ेगा अपना हाथ काफी हद्दक यार यह हैंडी फोन है और इसका जो परफॉमेंस है वह एकदम से फ्लैक्शिफ परफॉमेंस आपको मिलता है और आइफोन 11 मैक्स प्रो में भी से प्रोसेसर देखने को मिलता है जहां तक कि मैं कैमेरा की बात करूं तो बहुत अच्छा देखने को मिलता है यहां पर मुझको नहीं लग दाग इसमें आपको कोई डाउट और यानि कुछ भी डाउट होना चाहिए यार आइफोन का 11 प्रो ये बेस्ट है बिल्कुल सब कुछ आइफोन की तरफ से टॉप नौच पून है तो कि मैं एंड्रोइड की तरफ से एक फोन चुन हो तो कि मैं यह बताना चाहूंगा कि सैमसम गैलक्सी एस टैन प्लस या फिर नोट टेन प्लस दोनों भाई बिल्कुल धमाकेदार पून है एंड्रोइड की तरफ से भाकी सारे जो फोन आप कहेंगे कि रियल मिका एक्सटू यह सब क्यों नहीं मैं कह रहां कि कि आप कहेंगे तो तो कि मैं बिल्कुल से तो कि बात कर रहा हूं तो काफी हद तक बहुत अच्छे फोन कि निकल के आता है कि यह सबसे इस साल का बढ़ा फ्लेक्सी फोन है सबसे बड़ा इस फोन का जो साइज बहुत ही बड़ा है और आपको इसको पकड़ने में दो हती लगने वाले अल्मोस्ट लाइस टैबलेट लाइक एक्सपिरियंस अब को मिलने वाले बहुत ही बड़ा एक रेक्टैंगूलर फोन है जिसमें आप अच्छे से गाई उसको लिक्विड कुलिंग टेक्नोलीजी मिलता है बहुत अगर आप ज्यादा गेम खेलते हैं उसके लिए भी अच्छा है पर्फोमेंस भी अच्छा है कैमरे इसमें पांस देने को मिलता है जो जिसमें आपका एज़िटेक्शन टेक्नोलीजी सब कुछ गाई बिलकुल टॉप- तो डिए तो गई इसका जो फोन बिल्कुल बहीं बिल्कुल से ओर आइफोन गजो 11 प्रोह है वहें यह ए और अधिस सब सब मामले में बहुत अच्छा पर्फॉर्म करता है इसलिए मैं उसको चुना है तो इस बजट फोन की बात करें तो इस बजट फोन के सेक्षन में दो फोन जाते हैं जिसमें से एक रेडमी का नोट एट प्रो है जो कि बिल्कुल से बजट किलर रहें बजट के हर एक फोन को गाई यहां पे टार्गेट करता है लाइक जादा तर अंडर 20,000 सब कुछ रखने की कोशिश की है तो गयाइस रेडमी नोट एट प्रो की बात करूं तो वाइस वह बिल्कुल से 20,000 के अंडर यह आ जाता है अभी जो बाइस वेरियंट वह ट्वेंटी एट ट्वेंटी थावज़न के आसपास आता है और गयाइस अगर गयाइस उसका तॉप वेरियंट की पाइस थोड़ा पर जाता है ऊद्वेंट स्वेटन के बात करूंग उसका जो पर्फोर्मेंस Kitty दो पर्फोर्मेंस मेरा का परफोर्मेंस य Congrats थो होते है उनको आशा करता हूं कि घइस हूंत Hello सब्सक्राइब करने वाले पसंद करते हैं तो मैं रियलिस्टिक जो कैमरा परफॉमेंस मिलता है और और एक मैं जो फोन कहूं जो कि एकदम से बजेट और बहुत ही अच्छा फोन है जो कि है परफॉमेंस में थोड़े डाउन कहूंगा रेडमी नोट एट पुरो जो है उसमें रियलिस्टिक फोटो आता है जिसको गईज अब एडिट करके और बहतर बना सकते है जहां की एक तुमें वह चीज नहीं मिलता है और यहां पे जो आपको मिलता है जो प्रोसेसर जो प्रोस जंग पैप सेटा युम की घुनें अपर फिंगरप्रापिसीus हैो जह को मिलता है लोगत लुग है कि मनद फ्रसक चाहर को यह ऋन्यार थीजिटानज भी बढ़ी मळात बहुत ही आच्छा और इसके लिए बेहीं 7बनता है बेस्ट फ्लेक्शिप टिलर फोन की बात करो तो जो वन प्लस का 70 प्रो जो है बिल्कुल भई बिल्कुल से भई सब को किल कर देता है उसका जो पर्फॉमेंस प्रोसेसर है सब कुछ यार गेमिंग अगर आप करते हो तो बिल्कुल भई आपके लिए अच्छा है लेकिन इसमे सबसे अच्छा प्रोसेसर है और मैं मानता हूं इस सबसे अच्छा प्रोसेसर है सबसे बड़ी बात मुझे से यू आई बहुत अच्छा लगा है जो कि यह जो अक्सीजन वेसे मुझे को भी बहुत लगता है तो मैंने इस सब्सक्राइब काफी फोन शीडाओ अच्छा गईज मैं फोन करूंगा आस उसका आरूजी फोन टू तो फोन जो है वह वो है ओविसली नेज इस साल का का फी धमाल माचाने वाला काफी अच्छा गईस म को आपको देखने को जा रहा है जो एकनी को मिलता है ऐसका जो चारजींग पोते कहां काफी है कॉण काफी इसको श्यापकर कर सकते हुआ अगर आप ज्यादा तर चाहों तभी खरीद दो यार आपको बाकी अगर अच्छा ना लगे इसमें जो नॉच भी नहीं है इस पेसल जो गेमिंग के लिए बनाया गया है क्योंकि जो इसका जो साइज एकडम से मेजर जो है बिल्कुल परफेक्ट रखा गया है इसका जो आप देख आप जो गूलिंग टेकनोलीजी यह इसके पीछे जो एरवे बहुत ही ज्यादा गरम हो रहा है तो इसको ठंडा करने के लिए एक्चले काइज यह फोन गरम होने ही नहीं वाला क्योंकि इसमें जो पीछे यह लगे है इसको अगर आप अच्छे से गाइस एकडम इस फोन को यूस करते हो तो तो एकडम यह अल्टिमेट परफोर्मेंस एक गेम में यह एक्डम पीची लाइक एक्सपीरियंस आपको देने के लिए काफी है यार इसमें एक्डम से फ्लैक्षिप प्रोशेशर है इस यह का सबसे फ्लैक्षिप प्रोशेशर गाइस इसका जो को स्टे अबाउट 38000 के आसपास यह यानि वन प्लस के फोन के आसपा प्लस के लिए क्योंकि बहुत ही एक धमाकेदार और अल्टिमेट पर्फॉर्मेंस देने वाला फूने सबसे बड़ी बात कि इस फोन में आपको जो दूसरे भी जो करें एटेश्मेंट मिलते है जो आप जोईस्टिक यह सब लगा के अब खेल सकते यह भी गए बात है इसी प्लस को सकता है इतना साधा करिस्टमाइजेशन के साथ अपने प्पजी जा फिर फी फायर जो भी आप खेलते हैं वह आप खेल सकते हैं अगर मैं इस साल का मोश्च इन्नोविटीव फोन की बात करूं तो कर तो किसल कश एक इसम्षाल का में स्क्राइव नहीं को कहूंगा कि जो जो स्क्रीन गार्ट उखाड दे रहते हैं उसका जो फोन है वह गास बखाड खराब हो जा रहा तो उसका फोन है बहुत बहुत इंस्टाग्राम ट्विटर इन्सब में बहुत प्लाइख चल रहा था इसके उपर ऺगाइस बहुत बवह। द्यूरबल नहीं है ब्ल्कुल से जाने वाला हो जाने और शाल का इस साल का मान सकते कि उसके पीछे दो 2-4 अभी 5 camera हो चुका है और सामने स्क्रीन होता है लेकिन ऐसे फोल्डेबल फोन कौन लाता है यार फोल्डेबल फोन इस साल का एक ही निकला इसलिए मैंने बहुत सारे निकला है पर इनोवेटी वर अच्छा वर्टिंग वाला एक ही निकला जो कि वह समसुम का गैलक्सी फोल अगर इनोवेटी फोन की बात करो तो अगर आप सिंपली फोन खरीने की सोच रहे हो तो इसके उपर मैं कहूंगा कि मत खर्च करो इतना रुक्या क्योंकि जो सामसुम का गैलक्सी फोल्ड वो गया था यह अगर आप दूसरा फोन की तरफ भी जाओगे ना तो आपको बेस् पर्फोर्मेंस तो बेटर एक्स्पीरियंस जेकिन को मिलेगा अगर कैसा पहला वही कुछ ट्राइक करना चाहरे हो फोल्ड के जमाने में तो फोल्ड फोन खरीब ज़क्यों आज के वीडियो में आपको यह बताना चाहरा था कि जो फोल्ड यह सारे जो फोन से यह मेरे एक वीडियो नहीं डालने वाला मैं उसी के बाद मेरा जो सेटरेड़ संडीय जो टाइम टेबल है उसी में अपना वीडियो डालता हूं आज के लिए इतना ही गाईस मैं आपको फूर्य के बता चुका हूं अगर अभी आपको अभी भी कोई फोन खरीदना है वे जरूर से बह अगर आपने मेरे चनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्रेस कर देना तो मैंने तो अपना काम कर दिया अपको अपडेट बता गया आप कर दो शियर लाइक सब कुछ करके तो आज के लिए ने मिलता अब से नेक्षिटिव में सो तब तक के लिए गुडबाई झाल